नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, आप देख रहे हो Gopal Gopal Study classes. मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि point number first my mother eight sixty six से है। ये सवाल आपके कल के एग्जाम में बहुत आपकी हेल्प कर देंगे। जितने कि आपके सवाल इस पेपर से आपके जितने क्वेश्चन आएंगे, यस यस पार्ट से आपके जितने क्वेश्चन आएंगे ना, उसमें से एक भी क्वेश्चन आपके बाहर नहीं जाने दूंगा, ये एक बात की गारंटी लेता हूँ मैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह हमारे वीडियो बने रहें और इसी तरह अपना प्यार दिखाते रहें। तो बच्चों, अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो आगे से आगे इसको, इस वीडियो को शेयर करते रहें। और ये गारंटी दे सकता हूँ कि मैं आपको इस वीडियो से आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि ये वीडियो हमारे टीम द्वारा बहुत ही मेहनत के साथ बनाई गई है और ये जो पीडीएफ या ये जो हमने फाइल बनाई है, क्वेश्चन तैयार किए हैं, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन आपके रहेंगे। तो बोर्ड की दृष्टि से, बोर्ड की दृष्टि से आपके बहुत ही क्वेश्चन जो सौ प्रतिशत आने के आने के चांस पूरे हो सकते हैं आपके। तो मैं पहले सवाल के साथ आपकी शुरुआत करता हूँ। तो where was the poet driving to, to who was sitting behind beside the beside her. इसमें आपके पोइट जो पूछ क्या रहा है कि जब पोइट कहीं पे जा रहा था, जब पोइट कहीं पे जा रहा था तो ड्राइविंग कर रहा था ना, तो ड्राइविंग का कहाँ से कहाँ पे वो जा रहा था, कहाँ से कहाँ जा रहा था और उसके पास में कौन बैठे थे, ये क्वेश्चन मैं आपको पूछना चाहता था। इसका आंसर क्या होगा, तो ये मैं बता देता हूँ आपको कि the poet was driving from her parents home to Cochin airport, her mother was sitting beside her. तो जो पोइट जो है ना, अपने माता पिता के घर से जो उनके सिटी कोचिन एयरपोर्ट में जो एयरपोर्ट बना हुआ है वहाँ पे जा रहा था, तो उसके पास उस टाइम उसकी गाड़ी के पास वाली सीट में उसकी माँ बैठी थी। तो इसके आगे अपन सवाल, जो अगला सवाल है वो देखते हैं। अग-, अगला सवाल में आपने बता रखा है या पूछ रखा है कि what, what did the post notice about poet, poet notice about her mother. तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण रहेगा, बहुत सौ टका ये सवाल आपके कल एग्जाम में मिल सकता है आपको। तो, तो ये क्या आपको इसकी अहमियत बताना चाहता हूँ कि मैं the poet the, the did the poet notice about her mother के उस जो पोइट है ना, उसने अपनी माँ के बारे में क्या नोटिस किया जब उसकी माँ बैठी थी उसके बिसाइड उसकी सीट के पास। तो ये आप कहोगे तो पिछले दो मिनट के मैं आपको इसकी पूरी कहानी बता दूंगा किस चीज़ की आपको ये क्या बताना चाहता है। तो पोइम जो है ना वो पूरी लास्ट दो वी-, दो मिनट की लास्ट वीडियो में आपको पूरी पोइम समझाऊंगा मैं। जब तक ये क्वेश्चन समझिए उसके बाद पूरी पोइम आपको मैं समझा दूंगा। तो अब the poet look at her mother and saw that her mother was dozing with her open mouth. पूछा गया आप ये सवाल, सवाल सब सही ढंग से समझिए। What did the poet notice about her mother, ये क्वेश्चन आपके कल आ गया तो गारंटी दे सकता हूँ कि गलत नहीं करोगे आप, चाहे आप कितने भी नहीं पढ़ोगे ना इस सवाल को, ये आप अगर वीडियो देख रहे हो तो मैं आपको ये सवाल याद करवा दूंगा। तो इसमें पूछा गया उसने अपनी माँ के बारे में क्या नोटिस किया, तो उसने the poet look at her mother and saw her mother was dozing with her mouth open open mouth. तो सांस है ना, जो उसने जो लेखक है, लेखक ने अपनी माँ की तरफ देखा तो लेखक अपने ओपन माउथ मदर मतलब कि खुले मुंह के साथ सांस ले रही थी, dozing with her open mouth and she notice that her mouth was looking pale and lifeless like like a dead body. तो उसका मतलब ये लग रहा था कि वो अपनी माँ को इस तरह से देख रहा था कि जो ओपन माउथ जैसे कि डेड बॉडी की डेड बॉडी होती है ना किसी की, जो कि मृत इंसान की बॉडी कैसी होती है जो ओपन मुंह खुला रहता है उसका, उसी हिसाब से ये बता रखा है कि लाइफलेस, किसके अंदर, उस बॉडी के अंदर जान ही नहीं है। इसी तरह से एकदम चुपचाप सो रही थी या फिर वो सो रही थी मुंह खुला छोड़ के। तो चूँकि वो इसने उसने इस हिसाब से सोचा सोचा था। तो अब अपने पास इस तीसरा सवाल क्या आता है कि what is the kind of pain and ache that the feel poet feels when the poet was poet see the pale face of her mother, old her old family childhood fear returns again in natural process. The poet mother is old and he'll be die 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 soon die soon. The thought make the poet feel miserable. इसका मतलब क्या है, अब आप खुद देखिए कि इसका मतलब क्या है। इसके आपको क्वेश्चन का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि what is the kind of pain the ache and the and ache that the poet feels, कि वो कौन सा कैसा दर्द था जो कि पोइट ने अपनी माँ का चेहरा देख के फील किया था। तो वो दर्द कौन सा था, तो देखिए जब जब पोइट ने अपनी माँ का वो डल या फिर एकदम ऐसे मुरझाया हुआ चेहरा देखा तो उसने कहा वो उस उसे लगा कि वो ओल्ड पुराने जो है ना, तो ये चाइल्डहुड चाइल्डहुड फियर आता है ना आपको आपको देख आप देखिए कि जो बचपन में जो डर लगता था बच्चों का कि कहीं उसकी माँ उससे दूर ना हो जाए, तो वो डर है ना जो लेखक को वापस सताने लग गया था। ये डर लेखक को सताया था। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए परीक्षा की दृष्टि से सवाल। ये तो सवाल आप देख लीजिए कि आ सकता है कल। Again again againing is a natural process, और ये प्राकृतिक नियम है। वो समझ गया था लेखक कि ये प्राकृतिक नियम है, जो जन्म लेता है वो एक समय मृत मृत्यु भी उसकी होती ही होती है। The poet mother is old and he will die soon die soon that thoughts poet feel miserable. इसका मतलब देखिए, ये एक लाइन पकड़े आप कि the poet mother is old and and will die soon, मतलब क्या है कि जो लेखक की माँ है वो बुढ़ी थी, वो एजेड थी, वो एज में बहुत ज़्यादा थी, तो वो जल थोड़े दिनों बाद या फिर कई कई महीनों बाद I mean मरने वाली थी। तो यही जो पेन या फिर यही जो वो दर्द था ना, तो वो उसको I mean एक इमोशनल बना रहा था कि थोड़े दिनों बाद मेरी माँ मेरे साथ रहेगी या नहीं रहेगी। तो वही तो चाह तो पेन वो पोइट फील कर रहा था। तो अगले सवाल की तरफ अपन रुख करते हैं। Why why has the mother been compare to late winter, why has the mother been compare to the late winter sun moon. ये क्वेश्चन आपके कल के एग्जाम में मिल जाएगा आपको, ये देख लेना आप बोले। इन तीन क्वेश्चन में से चार क्वेश्चन है, उनमें तीन क्वेश्चन आपके, तीनों में से एक, इन चारों में से एक क्वेश्चन तो आपको बता देगा। एक क्वेश्चन छोड़िए, मैंने जो तीन इंपॉर्टेंट लगाए उनमें से तो एक हंड्रेड परसेंट मिल जाएगा। तो चलिए अगले, अगर ये जो क्वेश्चन है उसको हम आपको बता दें हिंदी में और इंग्लिश, इसके दोनों जो क्वेश्चन की प्रक्रिया है वो मैं आपको आगे समझाता हूँ। देखिए, तो एक सवाल, एक बात और बता दूँ, वीडियो के अंत में जो मैंने चीज़ बता रहा बता रहा हूँ कि पूरा जो सार है कहानी का, जो पूरा जो ये कविता है, आपकी कहानी है, वो उसमें क्या कहना चाहता है वो बताऊँगा, तो प्लीज़ पूरा वीडियो देखिए। तो poet mother is sixty six years old and she lost her shine and strength of youth. Similar the winter late moon looks nazy, hazy and dull. It took lack shine and strength. इसमें क्या पूछ रहा है, why the mother mother been compare to the late winter moon. उसने अपनी माँ को विंटर के मौसम में जो लेट मून होता है ना उसके साथ कंपेयर क्यों किया कि जो माँ की एज थी वो सिक्सटी सिक्स थी। मैंने कहा था ये आगे आपके आ सकता है क्वेश्चन आ सकता है कि माँ की एज क्या थी। एक सवाल एक नंबर के क्वेश्चन में आपकी ये आ सकता है कि माँ की एज क्या थी, तो माँ की एज की सिक्सटी सिक्स। आगे आपके क्या बताया कि उसने अपनी जो साइन या फिर जो स्ट्रेंथ थी ना वो उसके बुढ़ापे के साथ साथ जा रही थी, जैसे कि चेहरे पे दाग आते हैं, झुर्रियाँ पड़ जाती है, तो वो एक सिमिलरली लेट विंटर मून, जैसे कि शाम का शाम का सूरज आप देखते हो कि वो पूरा डल हो जाता है, या फिर सूर्य अस्त होने के टाइम जैसे कुछ की उसकी साइन कम हो जाती है। ये देखिए आगे लिखा हुआ है साइन, साइन जो कम होती है ना उसी के कारण उसकी स्ट्रेंथ और साइन कम हो जाती है। इसी तरह उसने अपनी माँ को कंपेयर किया था उसके साथ। तो इसका जो पूरा सार है ना, तो बच्चों मैं आपको इसी वीडियो में बता रहा हूँ। तो देखिए इस, इस वीडियो में क्या था कि एक जो लेखक था, लेखक था तो एक लेखक अपनी माँ के साथ है ना, माँ को ड्रॉप करने जा रहा था एयरपोर्ट, या हाँ शायद अपनी माँ को एयरपोर्ट ड्रॉप करने जा रहा था, या फिर वो खुद जा रहा था कहीं किसी बाहर गाँव या फिर विदेश जा रहा था। तो वो विदेश जा रहा था तो वो उसने सोचा कि अगली बार जब मैं आऊँगा तो क्यों, चूँकि उसकी माँ जो है नहीं, उसका, उसकी माँ जो थी वो बुढ़ी थी, सिक्सटी सिक्स एज की थी, और वो जो ऐसे आई मीन एजड थी बहुत ज़्यादा। तो उसने सोचा अगली, अगली बार जब मैं आऊँगा तो किससे पता मेरी माँ जिंदी रहे या नहीं रहे। तो ये पूरी इस कहानी में ये बता रखा कि उसने अपनी जो दर्द, दर्द पीड़ा यहाँ थी ना वो इसके, इस कहानी उसने अपनी जो बयां की है कि अगली, अगली बार मैं आऊँगा तो मेरी माँ मेरे साथ ज़िंदा रहेगी या नहीं रहेगी। तो यही कुछ इस कहानी के आपको बता रखा है। अगर वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और जितना शेयर कर सकते हो इस वीडियो को आपके दोस्तों की मदद करिए गाइज। ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय बच्चों, thank you, all the best for your exam.